अरे लाइव पहले ही कर देते ना, पहले ही बोला था मैंने दस पे लाइव कर देना, कोई बात नहीं। चलिए नमस्कार, जय हिंद, कैसे हो आप सब? भैया थोड़ा सा लेट हुए और आज एक काफ़ी आपके लिए, क्योंकि आप सबका इतना साथ रहा और आप सबने इतना सपोर्ट हमें किया है पिछले दो साल से, तो आप सबकी ही वजह से और आप सबकी ही बदौलत, आप सबके सपोर्ट के कारण ही एक एक बहुत बड़ी खुशखबरी थी जिसके लिए अभी हम गए थे और जिसके लिए हम थोड़ा लेट हो गए। चलो सबसे पहले तो नमस्कार, माफ़ी चाहूँगा मैं दो चार मिनट लेट हो जाता था, लेकिन आज कम से कम बारह तेरह मिनट में लेट हो गया। तो भाई कारण था वो मैं बता दूंगा, वो कारण आपको पता भी चल जाएगा, भाई आपसे ही जुड़ा हुआ कारण है। तो चलिए फिर करते हैं आज की क्लास को शुरू। नमस्कार, जय हिंद भैया। और rimc का रिज़ल्ट जो है वो भी आ जाएगा, उम्मीद तो हम करेंगे आ जाए, और लगातार हम भी इंतज़ार कर रहे हैं रिज़ल्ट का। ओके, तो सबसे पहली चीज़ कि आज की जो क्लास थी वो क्लास आपको पता शनिवार को होती नहीं है, लेकिन ये क्लास इसलिए की ताकि आपका जो संडे को भी क्लास नहीं हो पाएगी और हो सकता मंडे को भी क्लास नहीं हो पाए। तो कारण ये है कि मंडे को आप सबको पता है sukhoi academy के लखनऊ ब्रांच की ओपनिंग होने वाली है। ठीक है, sukhoi academy के लखनऊ ब्रांच की ओपनिंग है 27 को, मंडे को। तो उसी चीज़ में हम लगे हुए थे, उसी वजह से थोड़ा सा लेट हुए। तो अब sukhoi academy वही पटना बेंगलुरु में थी, अब पहुंच गई है लखनऊ भी। तो जो भी भाई लखनऊ से हो आसपास का इंक्वायरी कर सकता है। वैसे आपको पता है भाई सुखोई में ऑफलाइन एडमिशन के लिए टेस्ट वगैरह ये सारी चीज़ें होती हैं, तो थोड़ा सा स्ट्रिक्ट प्रोसीजर होता है। चलिए तो आ जाइए जल्दी जल्दी और फिर हम करते हैं शुरू। बेटा मेरा कोई हैप्पी बर्थडे नहीं है आज, हाँ, लखनऊ ब्रांच भी आप ले सकते हो एडमिशन, बिल्कुल, जो लखनऊ के आसपास जो यूपी से हैं, क्योंकि फरीदाबाद वाली ब्रांच में तो आपको पता है चीज़ें फुल हो चुकी हैं, एडमिशन जो हैं वो पहले ही हो चुके हैं ऑन ऑफलाइन में। तो चलिए करते हैं शुरुआत। सबसे पहले सबसे ज़रूरी चीज़ कि भाई आज की जो क्लास थी मैं रखना चाहता था संडे को, लेकिन संडे को क्या हुआ कि भैया हो सकता है कि संडे को आपकी क्लास ना हो, क्योंकि कल आपको पता है हमारी नई एकेडमी की ओपनिंग है, जिसके कारण हमें जाना पड़ सकता है नई एकेडमी पे, तो इस कारण से हो सकता है आपकी क्लास ना हो, इसलिए मैं आज ये क्लास लेकर के आया हूँ। और ये क्लास हम करते हैं आपकी शुरू, ठीक है जी। चलिए शुरुआत करते हैं हम यहां से। चलो जल्दी जल्दी आ जाइए और फिर करते हैं शुरुआत। शुरुआत करते हैं हम सबसे लंबी नदी से। ओके, आरआईएमसी का रिजल्ट है भाई आ जाएगा। आरआईएमसी का रिजल्ट भी हमें ही परेशान कर रहा है कि भाई जल्दी आ जाएगा तो चीज़ें जल्दी हो जाएंगी, इंटरव्यू जल्दी हो जाएंगे। चलो शुरुआत करते हैं। सबसे पहला सवाल जो आपके सामने आ रहा है वो पहला सवाल है कि सबसे लंबी जो नदी है दुनिया की वो कौन सी है। अब यहां पे क्वेश्चन होता है, दो क्वेश्चन बनते हैं। पहला सवाल तो ये बनता है कि यहां पे बात की जा रही है सबसे लंबी नदी की। बात किसकी की जा रही है? सबसे लंबी नदी की। तो दो नदियां आपको याद रखनी है, एक तो largest river of the world, एक longest river of the world. ठीक है, ये आसान भी है और इंपोर्टेंट भी है। देखो लार्जेस्ट जो बात करेंगे वो अमेजन रिवर है, जो कहां पे है? ब्राजील में ज्यादा फ्लो करती है, साउथ अमेरिका में है। ठीक है, ये नदी साउथ अमेरिका में है। ठीक है जी। अब बात करें लॉन्गेस्ट की। लॉन्गेस्ट मतलब जिसकी लंबाई सबसे ज्यादा है। 6690 किलोमीटर जो लंबाई है वो है नाइल की। सबसे ज्यादा जो लंबाई है वो नाइल रिवर की है। किसकी है? नाइल रिवर की। कहां पे है नाइल? नाइल जो है वो अफ्रीकन कंटिनेंट में बहता है, बहती है। ठीक है, अफ्रीका कंटिनेंट में बहती है। अब दो नदियां और दे रखी हैं यहाँ पे जो काफी जरूरी नदियां हैं, जिसमें से एक है मिसिसिपी मिसूरी। मिसिसिपी मिसूरी जो है ये दुनिया की चौथी सबसे लंबी नदी है जो यूएसए में बहती है, चौथी सबसे लंबी नदी है। जायरे जो है ये खुद कोंगो कंट्री में बहती है, जायरे कोंगो ठीक है, तो ये चार नदियां हैं दुनिया की फेमस नदियां हैं, जिनमें से अमेजन दुनिया की सबसे बड़ी नदी है, सबसे ज्यादा पानी है वो दुनिया में कहीं अमेजन में है। ठीक है sir, I can't take admission in Sukhoi academy Faridabad. देखो भैया, sukhoi academy फरीदाबाद में जो rimc के लिए या किसी भी के लिए एडमिशन होता है वहाँ पे टेस्ट होता है, और जनरली rimc के लिए तो भाई स्कॉलरशिप टेस्ट देना बेहद ज़रूरी हो जाता है। आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ, आगे चलेंगे हम अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, दादा साहब फाल्के अवार्ड को प्राप्त करने वाले पहले कौन थे? देखो रेसिपिएंट का मतलब होता है जिसको प्राप्त होता है, मींस मिलता है। तो सबसे पहले पहले तो ये देखो कि दादा साहब फाल्के अवार्ड है क्या। Dada Saheb Phalke award highest award है फिल्मों का, हाईएस्ट अवार्ड है फिल्मों का, ठीक है, हाईएस्ट अवार्ड है फिल्म का। तो फिल्म्स का हाईएस्ट अवार्ड है, सिनेमा का हाईएस्ट अवार्ड है इंडिया में, और ये दिया जाता है जनरली भी हर साल उन लोगों को जिन्होंने सिनेमा के लिए बहुत बड़ा योगदान किया हो। किनको? जिन्होंने सिनेमा के लिए बहुत बड़ा योगदान दिया हो। अब सिनेमा के लिए बहुत बड़ा योगदान देने वाले तो भाई हर साल एक ही ज़्यादातर रहेगा। अब ये 1969 में शुरू हुआ था और सबसे पहले ये देविका रानी को दिया गया था। देविका रानी जो है भारतीय फिल्मों की पहली महिला सुपरस्टार बोला जाता है। आप सबने एक फिल्म सुनी होगी जिस फिल्म का नाम था आलम आरा। भारत की सबसे पहली जो टॉकी थी, मींस बोलने वाली फिल्म थी जिसमें आवाज थी, वो थी आलम आरा, जिसमें देविका रानी थी। जिसमें कौन थी? देविका रानी थी। तो आपको याद रखना है, आलम आरा भारत की पहली फिल्म थी जिसमें आवाज थी, जिसमें क्या थी? आवाज, ठीक है। तो बोलने वाली पहली फिल्म के थी आलम आरा, और उसकी एक्ट्रेस जो थी देविका रानी को इनको मिला था पहली बार दादा साहब फाल्के अवार्ड। और इस पिछली बार किसको मिला ये? आशा पारेख को। किसको मिला? आशा पारेख, ठीक है। आरएमएस के लिए स्कॉलरशिप जो होगी भैया वो तो अब अगले ही साल होने वाली है, लेकिन अब भी आपको एडमिशन चाहिए तो बहुत अच्छा आपको टेस्ट में करना पड़ेगा। टेस्ट के लिए आपको यहाँ पे आना जरूर होगा। सुखोई सिक्स्थ और नाइन्थ दोनों के लिए है, ठीक है। सिक्स्थ की भी तैयारी हम कराते हैं, नाइन्थ की भी तैयारी कराते हैं। उसके बाद सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, ओके। तो ये जो नारा था, ये जो स्लोगन था, ये काफी फेमस था, ठीक है। अब इसके पीछे का मैं आपको पूरा बताऊंगा कि सारे जहां से अच्छा जो स्लोगन था वो इस ऐसे आदमी ने दिया था जो आदमी बाद में भी एक दूसरा देश जिन्होंने आइडिया दिया बनाने का। सबसे पहले पाकिस्तान बनाने का जो आइडिया था वो इस आदमी का था जिसने सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा ये नारा दिया था। सबसे पहले मैं बिस्मिल की बात करता हूं। बिस्मिल ने दिया था सरफरोशी की तमन्ना। कौन सा दिया था बिस्मिल ने? सरफरोशी की तमन्ना। बिस्मिल ने दिया था सरफरोशी की तमन्ना, ठीक है। उसके बाद इकबाल ने दिया था। इकबाल कौन है? National poet of Pakistan. Iqbal कौन है? National poet of Pakistan, ठीक है। ये पाकिस्तान के नेशनल पोइट हैं। भारत के नेशनल पोइट कौन है? भारत के भाई कई नेशनल पोइट हुए हैं, लेकिन हम असलियत में माने तो रविंद्रनाथ टैगोर को ही भारत का नेशनल पोइट माना जाता है। बाकी भैया मैथिली शरण गुप्त भी हुए, रामधारी सिंह दिनकर भी हुए, उनको भी नेशनल पोइट का खिताब दिया जाता है, लेकिन पाकिस्तान के नेशनल पोइट माना जाता है मोहम्मद इकबाल को। और ये मोहम्मद इकबाल ही थे, असलियत में आपको बता दूं, मोहम्मद इकबाल ही थे जिन्होंने सबसे पहले सबसे पहले पाकिस्तान की बात कही थी कि हमें दूसरा कोई देश चाहिए या दूसरा कोई देश मुस्लिम मांग सकते हैं, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं हम। उसके बाद to which mountain range do the Nilgiri belong. Nilgiri जो है ये कौन से माउंटेन रेंज का पार्ट है? अब बात करेंगे नीलगिरी की। नीलगिरी है ब्लू माउंटेन्स। नीलगिरी कौन से माउंटेन हैं जिनको ब्लू माउंटेन्स बोलते हैं? ब्लू माउंटेन्स कहाँ पे हैं ये? ये तमिलनाडु में है। और ये वो माउंटेन हैं जो जनरली वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट को मिलाते हैं। ये किसको मिलाते हैं बेटा? rimc का रिजल्ट आ जाएगा, आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है बेटा। सिक्स्थ क्लास में लड़कियों के लिए लखनऊ में है। सिक्स्थ क्लास में जो है लड़कियों के लिए लखनऊ में है। फरीदाबाद में केवल rimc के लिए लड़कियों के लिए एडमिशन होता है, ठीक है। तो नीलगिरी जो है वो किसका हिस्सा है? देखो भारत की दो बड़ी फेमस, एक ऐसे और एक ऐसे। भारत में दो बड़ी फेमस माउंटेन हैं, इसको बोलते हैं वेस्टर्न घाट और इसको बोलते हैं ईस्टर्न घाट। इसको क्या बोलते हैं? ईस्टर्न घाट बोलते हैं। ये वेस्टर्न घाट है, ये ईस्टर्न घाट है। इन दोनों को मिलाने वाला जो है ना, ये नीलगिरी है। इन दोनों को मिलाने वाला क्या है? नीलगिरी है, ठीक है। इन दोनों को मिलाने वाला क्या है? नीलगिरी। अब ये जो नीलगिरी है ये वेस्टर्न घाट का हिस्सा है। किसका है? वेस्टर्न घाट का हिस्सा है। लेकिन वेस्टर्न घाट का दूसरा नाम क्या है? सह्याद्री। आरएमएस में आ चुका है ये। वेस्टर्न घाट का दूसरा नाम क्या है? सह्याद्री, ठीक है। तो ये जो सह्याद्री है ये किसका नाम है? वेस्टर्न घाट का है। किसका है ये? वेस्टर्न घाट का नाम है। तो याद रखोगे आप, वेस्टर्न घाट सह्याद्री, जिसमें नीलगिरी है और नीलगिरी तमिलनाडु में है, और नीलगिरी में एक बहुत फेमस माउंटेन पीक है डोडा बेता, और ये वही नीलगिरी है जहां पे भाई जनरल बिपिन रावत की डेथ हुई थी। ये वही नीलगिरी है जहां पे टोडा ट्राइब रहती है और डोडा बेता। और एक और फेमस जगह है यहाँ पे ऊटी। ऊटी जो है तमिलनाडु का वो नीलगिरी की पहाड़ियों में ही है। ऊटी जो है वो कहाँ पे है? नीलगिरी की पहाड़ियों में। कुछ किताबें बताइए आरआईएमसी के लिए। भाई आरआईएमसी के लिए, जीके के लिए तो जो चीज़ें मैंने यूट्यूब पे कराई हैं मुझे लग रहा है आपको वही काफ़ी मार्क्स दिला देंगी। रही बात आपके मैथ्स की, तो भाई मैथ्स में जनरली प्रीवियस ईयर काम आते हैं और इंग्लिश में भी आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही हिसाब किताब लगाना पड़ेगा। ठीक है, आपको फरीदाबाद आरआईएमसी में लेना है तो आपको अगले बैच के लिए वेट करना पड़ेगा। ओके, वेट करना पड़ेगा। टेस्ट देने आप इस महीने आ सकते हो, बिल्कुल बिल्कुल भाई टेस्ट देना पड़ेगा, बिन टेस्ट के नहीं होगा। Which is the highest plateau in the world? अब सबसे ऊंचे प्लेचू की बात करते हैं। प्लेचू बोले तो टेबल माउंटेन। प्लेचू किसे बोलते हैं? उठे हुए एक पहाड़ को टेबल माउंटेन बोला जाता है। प्लेचू जो है ये जनरली कैसे होता है? ऐसे होता है प्लेचू। भाई ये जमीन है, जमीन का उठा हुआ हिस्सा क्या कहलाएगा? प्लेचू कहलाएगा। जैसे भारत का एक फेमस प्लेचू है डेक्कन। इंडिया में कौन सा प्लेचू फेमस है? डेक्कन। लेकिन यहाँ पे पहुंचा दुनिया का सबसे ऊंचा प्लेचू कौन सा है? तो दुनिया का सबसे ऊंचा जो प्लेचू है वो कौन सा है? पामीर। ठीक है, वो कौन सा है? पामीर है। पामीर को बोलते हैं रूफ ऑफ द वर्ल्ड. क्या बोलते हैं पामीर को? Roof of the world. ये कहाँ है? ये तिब्बत का हिस्सा है। ये किसका हिस्सा है? तिब्बत का हिस्सा है, लेकिन इसका नाम है पामीर। नाम क्या है इसका? पामीर है। अब यहां पे दिक्कत होगी कि कौन सा प्लेचू तिब्बतियन प्लेचू है। ठीक है, अब यहां पे आप कहोगे सर तिब्बतियन प्लेचू है, लेकिन फिर आप कहोगे सर कि हमने तो ये नाम भी सुना है। भाई नाम ये है, पार्ट ऑफ तिब्बतियन प्लेचू है। ठीक है, नाम है उसका पामीर, जिसे रूफ ऑफ द वर्ल्ड बोलते हैं, और वो हिस्सा है तिब्बतियन प्लेचू का। वो किसका हिस्सा है? तिब्बतियन प्लेचू का हिस्सा है। तो ये चीज आपको अच्छे से याद करनी पड़ेगी। आगे बात करते हैं हम, अगला जो सवाल है वो है आपका where did Gautam Buddha attain nirvana. ठीक है, कल ही मैंने कराया था। सबसे पहले तो यहां गड़बड़ हो जाएगा, इस सवाल पे गड़बड़ हो जाएगा। निर्वाण का मतलब क्या है? निर्वाण का मतलब है इनलाइटनमेंट। निर्वाण का मतलब क्या है? इनलाइटनमेंट। वो जगह जहां पे भगवान बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था, वो जगह। अब आपको समझ आ गया, यहाँ पे इनलाइटनमेंट की जगह निर्वाण दे दिया है। ठीक है, तो निर्वाण कहाँ पे उनको प्राप्त हुआ? निर्वाण उनको प्राप्त हुआ है बौद्ध गया में। निर्वाण कहाँ पे? बौद्ध गया में, पीपल के ट्री के नीचे, पीपल ट्री के नीचे बौद्ध गया में उनको ज्ञान प्राप्त हुआ। और उस समय उनकी उम्र कितनी थी? 35 इयर्स थी। मैं घर छोड़ने के 6 साल बाद उनको ज्ञान प्राप्त होता है। तो आप याद रखोगे, क्वेश्चन जो है वो बदल के भी आ सकता है, सवाल जो है वो बदल के भी आ सकता है। ओके, तो सवाल जो है वो बदल के भी। सिक्स्थ क्लास के लिए आरएमएस के लिए बेस्ट बुक। देखो जीके में तो भैया कोई भी किताब नहीं है, जीके में कोई भी किताब नहीं है। अगर मैं आपकी बात करूं सैनिक स्कूल या मिलिट्री स्कूल के लिए कोई एक परमानेंट बुक नहीं है किसी के लिए भी। हाँ, आपको मैथ्स के लिए या फिर आपको भाई मैथ्स के अलावा इंग्लिश के लिए ज़रूर ग्रामर की किताबें या आर डी शर्मा की सिक्स्थ की किताब से आप काम चल सकता है, लेकिन जीके जो है ना वो भाई आप यहीं से कर लोगे तो भी बहुत रहेगा। तीन राउंड की बात हो रही है सैनिक स्कूल में कि तीन राउंड चलेंगे। आरएमएस के लिए बेस्ट बुक मैं बता रहा हूं भैया, कोई एक स्पेसिफिक किताब है ही नहीं। सुखोई की भाई कोई भी जम्मू कश्मीर में ब्रांच नहीं है, आगे कभी कोशिश होगी तो हम करेंगे। फिर से मैं बता दूं, सारनाथ में उनको क्या प्राप्त हुआ था? उन्होंने पहला उपदेश दिया था, धर्म चक्र परिवर्तन आए। कुशीनगर में उनकी मौत हुई थी, डेथ हुई थी, ठीक है। और नालंदा भाई उनका पता है, नालंदा बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी है एक। उसके बाद The Kalinga Award is given for outstanding contribution to the promotion of. Kalinga award किस चीज के लिए दिया जाता? कहने का मतलब है कलिंगा अवार्ड जो है किस फील्ड में दिया जाता है, किस फील्ड में दिया जाता है। सिंपल क्वेश्चन पूछ लिया है कि कलिंगा जो अवार्ड है वो किस फील्ड में। देखो मैं आपको बता दूं, कलिंगा अवार्ड यूनेस्को के द्वारा दिया जाता है, जो यूनेस्को आपके पेरिस में है। कलिंगा अवार्ड यूनेस्को के द्वारा दिया जाता है। अब ये किस फील्ड में दिया जाता है? ये साइंस के फील्ड में दिया जाता है। मैं हर वीक आपके जरूर प्रैक्टिस क्वेश्चंस लेके आया करूंगा, हर वीक में आपके लिए प्रैक्टिस क्वेश्चंस जरूर लेके आया करूंगा, क्योंकि प्रैक्टिस क्वेश्चंस से आपने जो भी आप वीक में पढ़ते हो तो वो चीजें आपको रिवाइज होती रहेंगी। ठीक है, ओके। चलो बेटा, ये जो बैच है ये नया ही बैच है और ये मैं जनवरी से शुरू कर चुका हूं। ये जो बैच है मैं जनवरी से शुरू कर चुका हूं और ये कोई अभी से नहीं हुआ, ये जनवरी से है और इसका प्लेलिस्ट है। मैं आपको बता दूं, जो क्लासें होती हैं उनका प्लेलिस्ट होता है। मेरे हिसाब से सैनिक स्कूल की ज्वाइनिंग डेट हो चुकी है शुरू। सैनिक स्कूल में भैया जिनका मेडिकल क्लियर हो रहा है उनसे फीस भी ली जा रही है, इसका मतलब उनका ज्वाइनिंग शुरू हो चुका है।
जिनका मेडिकल हो रहा है पास उनसे फीस ली जा रही है, वो आपका मेडिकल शुरू, ये समझ लीजिए हो, वो एडमिशन शुरू हो गया है। बीमारी का नाम है रिकेट्स। देखो क्वेश्चन में क्या-क्या देखना होता है, सवाल में देखना होता है रिकेट्स कॉज्ड मीन भाई होती है, किससे होती है? कमी से। तो किसकी कमी से होती है रिकेट्स जो बीमारी है? डेफिशिएंसी मींस कमी, तो किसकी कमी से हमें क्या होगी? रिकेट्स होगी। अब ये रिकेट्स होती क्या है? रिकेट्स का मतलब हो गया भैया आपकी बोन्स क्या हो जाएंगी? ट्विस्ट हो जाएंगी। बोन्स क्या हो जाएंगी आपकी? ट्विस्ट हो जाएंगी। तो ट्विस्टिंग ऑफ बोन्स जो होती है वो आपकी रिकेट्स होती है। अब हड्डियों की जब हम बात करेंगे, जब हम किसकी बात करेंगे? हड्डियों की बात करेंगे। हमारे दिमाग में आई हड्डियां, तो हड्डियां आते ही हमारे दिमाग में आएगा विटामिन डी। हड्डियां आते ही हमारे दिमाग में क्या आएगा? विटामिन डी हमारे दिमाग में आएगा। ठीक है, तो ट्विस्टिंग ऑफ बोन्स क्या है आपका? विटामिन डी से होता है। ट्विस्टिंग ऑफ बोन्स क्या है आपका? विटामिन डी से होता है। ओके, तो ये चीज आपको बेहद अच्छे तरीके से याद रखनी होगी। अब यहाँ पे दो तीन चार और दे रखी है। सर आप तो विटामिन के पीछे लग जाते हो। कई बार मेरे को बच्चे भी कहते हैं, कई बार मेरे को भी और टीचर भी कहते हैं कि सर आप विटामिन के पीछे क्यों लग जाते हो। भैया विटामिन के पीछे मैं इसलिए लगता हूं क्योंकि सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल दोनों में यहाँ से क्वेश्चन आया था। चलो एक एक करके हम बता देते हैं क्या क्या है। विटामिन ए का मतलब जहां भी विटामिन ए आए तो आपके दिमाग में आएगा ब्लाइंडनेस। आपके दिमाग में क्या आएगा? ब्लाइंडनेस आएगा। जब भी आपके दिमाग में विटामिन ए आए तो आपके दिमाग में ब्लाइंडनेस, कौन सी वाली? रात वाली ब्लाइंडनेस। जब भी आपके दिमाग में बी आए तो आपके दिमाग में आएगा बेरी बेरी। आपके दिमाग में क्या आएगा? बेरी बेरी आएगा। ठीक है, जब भी बी आए तो बेरी बेरी। ठीक है जी। उसके बाद सी से क्या होता है? स्कर्वी। सी से क्या होगा आपको? स्कर्वी होगा। सी से क्या होगा? स्कर्वी बीमारी होगी। ठीक है, तो स्कर्वी किससे होती है? विटामिन सी से। स्कर्वी क्या होती है भैया? आपके ब्लीडिंग ऑफ गम्स जिसे बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ब्लीडिंग ऑफ गम्स। हमारे मसूड़ों में क्या हो जाएगा? खून निकलने लगेंगे। हमारे मसूड़ों में खून निकलने लगेंगे। तो ये चारों बीमारियां आपको याद हो गई। अब एक और बीमारी होती है केसे। केसे जो बीमारी होगी उसका नाम है क्लॉटिंग। ब्लड की जो क्लॉटिंग नहीं हो पाती, और ये क्या है आपकी? विटामिन के की बीमारी है। ब्लड की क्लॉटिंग नहीं हो पाएगी, ये है विटामिन के की बीमारी। तो ये बीमारियां आपको याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, ठीक है, which of the following is a book written by, written by, ठीक है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। इनमें से कौन सी किताब है जो एपीजे अब्दुल कलाम के द्वारा लिखी गई है? आपके सामने चार किताबें दे रखी हैं, चार किताबों में से कौन सी किताब है जो एपीजे अब्दुल कलाम के द्वारा लिखी गई है? इनमें से चार में से विंग्स ऑफ फायर जो है ये ऑटोबायोग्राफी है। इसके अलावा इन्होंने और कौन सी किताब लिखी है? इसके अलावा इन्होंने लिखी है इग्नाइटेड माइंड्स। कौन सी किताब लिखी है?
इग्नाइटेड माइंड्स, ठीक है। एक किताब और लिखी है इन्होंने, इग्नाइटेड माइंड्स, ठीक है। तो इग्नाइटेड माइंड्स एक और किताब है जो इनके द्वारा लिखी गई है। RIMC का क्लास भैया और रिजल्ट आ जाएगा भाई, मैं कैसे बता सकता हूं, मुझे लगा, मुझे बताया गया, RIMC वालों ने भी ये बताया था कि भैया तब तक आ जाएगा। अब हम तो सब उम्मीदें करते हैं कि आ जाए, आ जाए, आ जाए। क्लॉटिंग का मतलब होता है जब हमारे शरीर से खून बहने लगता है हमारे किसी घाव से, तो उसके जमने को, खून के जमने को क्लॉटिंग कहते हैं। सैनिक स्कूल की मेरिट लिस्ट जो है भैया वो ये समझ लो आ चुकी है। जिनका भी, जिनका भी, अ, मेडिकल फिट हो रहा है वो समझ लीजिए उनका एडमिशन तो हो ही जाना है, क्योंकि बच्चे ज़्यादा नहीं लिए हैं उन्होंने। जिनका भी मेडिकल फिट हो रहा है समझ लीजिए उनका एडमिशन हो जाएगा। आरएमएस का मेडिकल तो चल ही रहा है भैया, हो भी चुका है कई स्कूल में। नितिन सर ने बोला मंडे को क्या आ जाएगा भैया रिजल्ट का। भाई अब हमें भी यही उम्मीद है, हम तो रोजाना लगाए बैठे, आज आ जाए कल आ जाए, आज आ जाए कल आ जाए। अब अगला क्वेश्चन आ रहा है आपके सामने पोंगल का। पोंगल जो है, ये जो फेस्टिवल है, ये किस राज्य का फेस्टिवल है? आपके सामने चार राज्य दे रखे हैं और आपके सामने त्योहार है पोंगल। पोंगल जो होता है वो जनवरी में मनाया जाता है। पोंगल जो है ये जनवरी में मनाया जाता है ज्यादातर। हमारे उत्तर भारत में संक्रांति मनती है। उत्तर भारत में क्या मनती है? संक्रांति। यहां मनता है पोंगल। असम में मनता है बिहू, ठीक है। पंजाब में मनती है लोहड़ी। तो ये त्योहार जनवरी में मनाए जाते हैं और इन त्योहारों का मतलब है कि आपकी जो फसल है, आपकी जो क्रॉप है, वो क्या हो गई है, पक करके तैयार हो चुकी है, ठीक है। तो इसीलिए ये त्योहार मनाए जाते हैं। ये सब हार्वेस्ट फेस्टिवल हैं, ये फसलों के फेस्टिवल हैं, क्योंकि खाने के लिए अनाज की ज़रूरत होती है। तो पोंगल जो है ये तमिलनाडु में मनता है और तमिलनाडु से पिछली बार पिछली बार तीन क्वेश्चन डायरेक्टली इनडायरेक्टली रिलेटेड थे तमिलनाडु से आरएमएस के पेपर में, ठीक है। तो पोंगल फेस्टिवल तमिलनाडु में। ओनम फेस्टिवल जो है ये कहाँ पे होता है? केरला में। ओनम जो है केरला में, ठीक है। फेमस कंबाला जो है ये कहाँ होगा आपका? कर्नाटका। कंबाला क्या होती है? आपके आपकी बुल रेस होती है। कंबाला में क्या है भैया? आपका एक प्रकार का बुल रेस होती है जो कर्नाटका में होती है। आंध्र प्रदेश से रिलेटेड है उगाड़ी, ठीक है। उगाड़ी जो त्योहार है ये आंध्र प्रदेश से रिलेटेड होता है। तो ये सारे त्योहार अभी भाई महाराष्ट्र में गुड़ी पड़वा मनाई गई थी, हमारे यहाँ भी नवरात्रि चल रहे हैं। तो ये जब त्योहार हैं आपको याद रखने पड़ेंगे कहाँ पे ये फेस्टिवल्स मनाए जाते हैं। ओके, चलो तो आगे बढ़ते हैं। अगला है the famous rock garden, important है भैया। देखिए रॉक गार्डन मैंने मॉन्यूमेंट्स कराए, लेकिन कई मॉन्यूमेंट्स मैंने छोड़ दिए होंगे, शायद मैंने हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स ही कराए थे। इसके बाद मैं कुछ ऐसे मॉन्यूमेंट्स कराऊंगा जो हिस्टोरिकल नहीं है, लेकिन भारत में जो काफ़ी बेटा मेरी क्लास के नोट्स बनाना, अगर आपने दिमाग में अच्छी चीजें से कर लिया तो नोट्स की जरूरत नहीं है। जो चीजें नहीं आती, देखो नोट्स का मतलब क्या होता है मैं आपको आज बता देता हूं। नोट्स का मतलब होता है वो चीजें लिखना जो नहीं आती, जो चीजें कठिन लगती हैं। अब आपको पता है कि भाई रॉक गार्डन कहाँ पे है, तो मुझे नहीं लग रहा आपके नोट्स में उसकी जरूरत है। तो चीजों को शॉर्ट कीजिए, चीजों को इतना छोटा कीजिए कि जो चीजें नहीं आ रही, जो चीजें आपको थोड़ी सी परेशान कर रही हैं उनकी। बेटा तीन राउंड तक का ई काउंसलिंग सुना है, चार राउंड होंगे या नहीं होंगे, तीन राउंड तक का सुना है, लेकिन जो बच्चे थे ज्यादातर वही वो पहले राउंड में ही ले लिए होंगे उन्होंने। ठीक है सर, सैनिक स्कूल का एडमिशन फॉर्म, भाई सैनिक स्कूल का एडमिशन फॉर्म आता है आपका जाकर के अक्टूबर में, अभी बहुत टाइम है, अक्टूबर में आएगा आपके सैनिक स्कूल का जो फॉर्म आना है वो अक्टूबर में आएगा। ओके, तो चंडीगढ़ के अंदर है आपका फेमस रॉक गार्डन। कहां पे है? चंडीगढ़ के अंदर है। किसने डिजाइन किया था ये? नेक चंद ने। किसने डिजाइन किया था? नेक चंद ने डिजाइन किया था। ज्यादा पुराना नहीं है, मेरे हिसाब से 1990 के करीब डिजाइन किया गया था, इसलिए हिस्टोरिकल प्लेस नहीं है ये। तो रॉक गार्डन जो है वो चंडीगढ़ के अंदर है। कहां पे है? चंडीगढ़ के अंदर है आपका रॉक गार्डन। ओके चलो सर 225 पे हो जाएगा क्या? बेटा हर स्कूल का अलग अलग होता है, ऐसे बिल्कुल कोई भी नहीं बता सकता। मैं आपको एक चीज बताऊं, अभी 270 वाले जो हैं गोपालगंज में नहीं हो पाए, या फिर 260 वाले कुंजपुरा नहीं हो पाए, तो भैया क्या होगा? तो कट ऑफ तो ऊपर जाएगा ही, तो कट ऑफ तो भैया ऊपर जाना ही है। बच्चे बहुत मेहनत कर रहे हैं। अब बच्चों के मेहनत करने का एक कारण यह भी है कि बच्चों के पास अच्छे गूगल दिखा रहा, भैया गूगल से दूर रहो, सच बता रहा हूं। गूगल को क्या पता, गूगल पे जो वेबसाइट है उनको क्या पता चार राउंड का काउंसलिंग होगा। भाई मेनली सेकंड और थर्ड राउंड होंगे। 60-70% सीटें भर ली गई हैं, 70% से ज्यादा सीटें भर ली गई हैं। तो आप उस वहम में मत रहिए, गूगल दिखा रहा चार चीज वो होंगे। गूगल पे कहां से आ गया भैया? गूगल पे आपकी तरह के किसी ने डाला होगा, तो इसलिए गूगल के भरोसे मत रहिए, बड़ी दिक्कत हो जानी है। अगला सवाल, खासी, गारो और जैंतिया की जो ट्राइब है, ट्राइबल पीपल पे मैंने एक पूरा वीडियो बनाया था आपके लिए, ये किस स्टेट में है? खासी, गारो और जैंतिया की जो ट्राइब हैं ये किस स्टेट में है? ये माउंटेन्स भी हैं, हिल्स हैं खासी, गारो, जैंतिया के, और ये कहाँ पे है? मेघालय में, जहां पे क्या होती है, सबसे ज्यादा बारिश होती है। जब भी हमारे दिमाग में मेघालय आता है तो हमारे दिमाग में सबसे ज्यादा बारिश आती है जी, सबसे ज्यादा जो बारिश है वो मेघालय में होगी। जगह का नाम क्या है? मौसिनराम। जगह का नाम क्या है? मौसिनराम। ठीक है, जगह का नाम है मौसिनराम।
तो मौसिनराम जो है इस जगह पे सबसे ज्यादा मेघालय में, दुनिया में सबसे ज्यादा बारिश होती है। आगे बात करेंगे कॉर्बेट नेशनल पार्क क्यों जरूरी है भैया। देखो नेशनल पार्क में कॉर्बेट सबसे जरूरी क्यों है, इसका नाम जो पड़ा है वो जिम कॉर्बेट के नाम पे पड़ा है। जिम कॉर्बेट जो थे ये एक शिकारी थे जिन्होंने एक नरभक्षी शेर को मारा था और इनके नाम पे भारत का फर्स्ट नेशनल पार्क का नाम रखा गया। तो भारत का जो फर्स्ट नेशनल पार्क है वो उत्तराखंड में बनाया गया था और उसका नाम पहले हेली नेशनल पार्क था। क्या था? हेली नेशनल पार्क था। और ये हेली नेशनल पार्क जो है ये पहला नेशनल पार्क था, आरआईएमसी में पूछा जा चुका है। 1936 में इसको नेशनल पार्क बनाया गया, इसका नाम जिम कॉर्बेट कर दिया गया। और आप मेरे को कमेंट सेक्शन में लिख के बताओगे कि जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क का भी नाम बदल दिया गया है पिछले साल, इसका नाम भी बदल दिया गया है पिछले साल। भाई मेरी एकेडमी की फीस कितनी, ये कितना, ये सारी चीज़ें भाई जो हमारे नंबर होते हैं उन पे पूछ सकते हो आप। आइए पहले सिस्टम देखिए, फीस वगैरह तो बाद की चीज़ें होती हैं। ओके भैया आपको सुनता नहीं है क्या? मयंक चौहान कह रहे हैं कब तक आएगा एडमिशन फॉर्म, मैंने बता दिया अक्टूबर में आता है, फिर भी नहीं सुनोगे। अगर आप इन्हीं बातों को नहीं सुन रहे तो मैं जो इतना बता रहा हूं तो मुझे तो नहीं लग रहा कि उसे आप सुन रहे हो, है ना। राहुल कुशवाहा लगातार कह रहे हैं चार राउंड दिखा रहा है, इसका मतलब आपने कोई कमेंट पकड़ लिया कि मैं तो इसको ही पोस्ट करता जाऊंगा, मुझे नहीं सुनना सर क्या कह रहे हैं। आपको आरएमएस क्रैक करने के लिए कम से कम कम से कम दो से तीन घंटे डेली आपको इसके लिए देने हैं। दो से तीन घंटे डेली आपको किसके लिए देने हैं? आपको आरएमएस की पढ़ाई के लिए देने हैं। दो से तीन घंटे में आप क्लियर कर सकते हो, लेकिन डेडिकेटेडली देने होंगे। बच्चे इतना ही टाइम देते हैं क्योंकि स्कूल के अलावा आपके पास बचता ही इतना है। तो रामगंगा नेशनल पार्क इसका नया नाम है। नाम क्या है? रामगंगा नेशनल पार्क, क्योंकि रामगंगा एक नदी है, उसी के नाम पे नाम रख दिया है रामगंगा नेशनल पार्क। देखो काम का कोई सवाल होता है तो आप बिल्कुल पूछिया, पूछा करो, लेकिन अगर आप सवाल ऐसे पूछोगे जिन्हें ना बताने में मुझे मजा आए ना किसी और बच्चे को सुनने में मजा आए, तो फिर अच्छा नहीं लगता है। अगला सवाल है, which of the following is classical dance from, classical dance form of, ठीक है, क्लासिकल डांस फॉर्म इनमें से कौन सा है? केरला का। देखिए क्लासिकल डांस की बात हो रही है, भारत में आठ क्लासिकल डांस हैं, ठीक है जी। भरतनाट्यम की बात करें तो ये तमिलनाडु का है, national classical dance of India है। कथक की बात करें तो ये यूपी का है। कुचिपुड़ी की बात करें तो ये आंध्र प्रदेश का है, ठीक है। तो बचा कौन सा? जो बचा वो केरला का होगा, क्योंकि हमेशा ध्यान रखो अगर तीन ऑप्शन अलग हैं बिल्कुल, तो चौथा ऑप्शन ही आंसर होता। तीन तो मिल ही नहीं रहे केरला, केरला से, तो चौथा ऑप्शन कथकली क्या है? केरला का क्लासिकल डांस है। और कौन सा क्लासिकल डांस है केरला का? मोहिनी अट्टम, जो केवल और केवल महिलाओं के द्वारा, मोहिनी अट्टम जो है ये केवल और केवल महिलाओं के द्वारा किया जाता है और ये केरला का दूसरा क्लासिकल डांस है। ओके, तो ये चीज आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। सर कुछ लोग बोल रहे हैं जिम कॉर्बेट तो भाई एक नेशनल पार्क, क्या कह रहे हैं मेरी समझ नहीं आ रहा। कुछ लोग, आपका सवाल मैं जरूर लूंगा कि जिम, जिम और कॉर्बेट दो भाई थे। अरे भैया हाथ जुड़वा लो मेरे से, जिम और कॉर्बेट दो भाई नहीं थे, ठीक है, जिम और कॉर्बेट दो भाई नहीं थे। उस आदमी का नाम पूरा जिम कॉर्बेट था। उसके बाद आगे बात करेंगे, the parliament of which country is known as national panchayat. किस देश की पार्लियामेंट को नेशनल पंचायत मींस राष्ट्रीय पंचायत बोला जाता है? हमारे देश की पार्लियामेंट को संसद बोलते हैं। हमारे देश की पार्लियामेंट को क्या बोलते हैं? संसद बोलते हैं, जो दिल्ली में है। ऐसे ही किस देश की संसद को क्या बोलते हैं? राष्ट्रीय पंचायत बोला जाता है। जैसे, जैसे भैया आपका इंग्लैंड का जो संसद होता है वो सिंपल पार्लियामेंट है, वेस्टमिंस्टर पार्लियामेंट बोल देते हैं। इंग्लैंड के संसद को क्या बोलते हैं? वेस्टमिंस्टर पार्लियामेंट बोल देते हैं, ठीक है। भूटान की जो संसद है वो आपका तोशानगढ़ू है, आपको याद नहीं रखना, ठीक है। रशिया की जो संसद है वो डूमा है, और नेपाल की जो संसद है वो राष्ट्रीय पंचायत है। नेपाल में जहां पे सब नेता बैठते हैं उसे हम क्या बोलते हैं? राष्ट्रीय पंचायत बोलते हैं। क्या बोलते हैं भैया? राष्ट्रीय पंचायत बोलते हैं। तो याद रखोगे, बिल्कुल याद रखना होगा। ओके, बीसी का मतलब होता है भैया बिफोर क्राइस्ट, जीरो से पहले का समय। बीसी का मतलब है जीरो से पहले का समय। ओके, तो अब आप एक चीज याद रखना, आरआईएमसी के लिए आपको कम से कम, आरआईएमसी के लिए आपको कम से कम चार से पांच घंटे पढ़ने पड़ेंगे, four to five hours daily, इतना आपको पढ़ना पड़ेगा, कम से कम कह रहा हूं मैं। अगर आपको आरआईएमसी क्लियर करना है तो दिन में चार से पांच घंटे तो पढ़ना पड़ेगा, कैसे भी करके मैनेज करो। अगर आपको आरएमएस क्लियर करना है तो दो से तीन घंटे आपको डेली करने पड़ेंगे, कैसे भी कर रहे हो भैया, पूरा साल है आपके पास, इसलिए थोड़ा सा कम टाइम में भी काम चल जाएगा। आठ नौ महीने हैं, आठ नौ महीने में आसानी से आप कर लोगे। ओके, कल का पीडीएफ मिल जाएगा बिल्कुल, इस क्लास के बाद मैं कल का पीडीएफ आपके लिए आ, करा दूंगा।
अगला सवाल है, रंगास्वामी कप जो है वो किसका नेशनल चैंपियनशिप है? मींस रंगास्वामी जो कप है ये किस खेल से संबंधित है? तो आपके सामने चार खेल दिए हुए हैं और ये फेमस कप है काफी, रंगास्वामी कप। ये किस खेल से संबंधित है? क्योंकि स्पोर्ट्स से क्वेश्चंस आते हैं, स्पोर्ट्स से जो होते हैं वो क्वेश्चंस आते हैं, तो बिल्कुल याद रखने पड़ेंगे। आरएमएस के पेपर में भी भाई स्पोर्ट्स से, करंट अफेयर से क्वेश्चन आया था। तो क्रिकेट से रंगास्वामी कप किसी ने नहीं सुना होगा, टेबल टेनिस से नहीं सुना होगा, टेनिस से भी नहीं सुना होगा। आगा खान कप, रंगास्वामी कप, तीन कप याद रखने। आगा खान कप है, रंगास्वामी कप है और तीसरा है अजलन शाह ट्रॉफी, एक और है अजलन शाह ट्रॉफी, ठीक है। तो आपको ये याद करने होंगे, Azlan Shah trophy, Aga Khan cup और आपका तीसरा है रंगास्वामी कप, ठीक है। तो ये तीन आप अच्छे से कर लो भैया याद, तीन कर लो याद। तो हॉकी याद रखोगे रंगास्वामी कप के लिए, और स्पोर्ट्स से भैया बिल्कुल क्वेश्चंस आते हैं। The first man to reach the south pole, south pole पे पहुंचने वाले पहले आदमी का नाम बता दीजिए भैया। ये साउथ पोल है कहां पे? साउथ पोल है अंटार्कटिका की तरफ, अंटार्कटिका की तरफ है साउथ पोल। मीन साउथ हमारी धरती है, हमारी धरती में ऊपर वाला हिस्सा नॉर्थ पोल कहलाता है और बिल्कुल सेंटर नीचे वाला हिस्सा साउथ पोल कहलाता है। तो हमारा भारत तो बीच में है, इक्वेटर से ऊपर है, तो इससे नीचे जो साउथ की तरफ इक्वेटर से बिल्कुल यहां पे जमीन पे सबसे पहले 1911 में एक आदमी गया था जिसका नाम क्या था? रोल्ड अमंडसन था। क्या नाम था भैया इस आदमी का? रोल्ड अमंडसन। अब कुछ और नाम हमें दिखाई दे रहे हैं, हमें दिखाई दे रहा है रॉबर्ट पियरी का नाम। पियरी जो गए थे ये नॉर्थ पोल पे गए थे। पियरी किस पे गए थे? नॉर्थ पोल पे, आर्कटिक ओशियन की तरफ। मैजलान कौन थे? जिन्होंने धरती का चक्कर लगाया था। मैजलान ने क्या लगाया था? धरती का चक्कर लगाया था, गोल गोल चक्कर पूरी धरती का फर्डिनांड मैजलन ने लगाया था। किसने? फर्डिनांड मैजलन ने। और रोल्ड अमंडसन वो थे जो पहले आदमी थे दुनिया के जो साउथ पोल पे पहुंचे। साउथ पोल समझते हो? साउथ पोल का मतलब आपको मैंने बता दिया है। Jim Corbett national park Uttarakhand में है। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो है वो उत्तराखंड में है। बेटा सुखोई में तो ज्यादा ही पढ़ाई होती है, ओके, सुखोई में तो आप पूछो मत, ग्यारह बारह घंटे तक पढ़ाई चली जाती है। और भाई ग्यारह बारह घंटे पढ़ाई होती है तो उसका रिजल्ट भी आपके सामने रहता है। उसके बाद सिल्क जो होता है वो किसके द्वारा प्रोड्यूस होता है, सिल्क जो है वो कैसे बनता है? देखो मैं आपको बता दूं, सिल्क जो है ये एक कीड़े से बनता है। किससे बनता है सिल्क? कीड़े से। हिंदी में इसको रेशम बोलते हैं। हिंदी में क्या बोलते हैं इसको? रेशम। अभी आरएमएस में क्वेश्चन आया था, भारत में सबसे ज्यादा सिल्क कहां पे मिलता है? कर्नाटका में। भारत में सबसे ज्यादा सिल्क कहां पे मिलता है? कर्नाटका में मिलता है। अब अब आप देख लीजिए क्वेश्चन क्या है कि सिल्क किसके द्वारा बनाया जाता है। सिल्क जो बनता है वो सिल्क वॉर्म से बनता है, तीनों जगह दे रखा है। लेकिन सिल्क वॉर्म का जो अंडा होता है उसे क्या बोलते हैं? प्यूपा बोलते हैं। सिल्क वॉर्म का जो अंडा है वो क्या कहलाता है? प्यूपा कहलाता। लार्वा किसका होता है? लार्वा होता है आपके मेंढक का। लार्वा किसका होता है? फ्रॉग का लार्वा होता है। और सिल्क वॉर्म का होता है प्यूपा। सिल्क वॉर्म का क्या होगा? प्यूपा। बिल्कुल फर्डिनांड मैगेलन ने यह बताया था कि धरती गोल है सबसे पहले। ट्राइब्स ऑफ इंडिया का अगर पीडीएफ नहीं मिला मैं बिल्कुल भिजवा दूंगा, क्योंकि आज मैं आप सबको पता है भाई मैं फरीदाबाद में हूं और यहां से तो भिजवा ही दूंगा मैं सारी चीजें। ओके चलो, तो ये चीज याद रखना है, सिल्क वॉर्म के अंडे को प्यूपा बोलते हैं। बॉक्साइट जो है वो किससे, किसका ओर है? देखो ओर क्या होता है, ओर मींस जो ओरिजिनल रॉक है जहां से कोई मेटल निकलता है, मींस वो ओरिजिनल पत्थर जहां से क्या निकल निकलेगा, कोई मेटल निकलेगा। ठीक है, क्या निकलेगा? मेटल निकलेगा। तो वो ओरिजिनल पत्थर जहां से कोई मेटल निकलता है वो ओर कहलाता है। सपोज करो कि भाई हमने जो लोहा निकाला वो किसी पत्थर से या जमीन से निकाला, तो वो ओरिजिनल फॉर्म में जो आएगा वो कच्चा लोहा होगा, वो ओर रहेगा। तो बॉक्साइट जो है वो किसका ओर है? बहुत इंपॉर्टेंट है भैया, बॉक्साइट है अल्यूमिनियम का। अगर दुनिया में मैं सबसे ज्यादा बॉक्साइट वाले देश की बात करूं तो सबसे ज्यादा बॉक्साइट ऑस्ट्रेलिया में मिलता है, बहुत फेमस है। जब भी भाई हम देखो धरती के नीचे से तो बॉक्साइट निकलेगा, हम उसे एल्यूमिनियम बना देते हैं। धरती के नीचे से तो बॉक्साइट निकलता है, लेकिन हम उसे क्या बना देते हैं? एल्यूमिनियम बना देते हैं। समझ गए? चलिए आगे बात करते हैं अब हम अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है मलिक कफूर जो था वो किसका जनरल था? देखो भारत के इतिहास में मलिक कफूर एक बहुत बड़ा जनरल रहा। जनरल मींस ये सेनापति था। ये क्या था? सेनापति था। किस राजा का सेनापति था? क्यों फेमस रहा? क्योंकि ये पहला ऐसा राजा था जिसने साउथ इंडिया को भी कब्जे में, नॉर्थ इंडिया का राजा साउथ इंडिया को भी कब्जे में करने की सोची थी। तो इसी सेनापति के दम पे इसने साउथ इंडिया में अपने कैंपेन भेजे थे। नाम था अलाउद्दीन खलजी। नाम क्या था? अलाउद्दीन खलजी। ये वही अलाउद्दीन खलजी है जो पद्मावत फिल्म में आपने देखा होगा, रणवीर सिंह ने इसका रोल किया था अलाउद्दीन खलजी का। खलजी डायनेस्टी का ये राजा था और इसका कमांडर मलिक कफूर था, जिसने साउथ इंडिया को जीतने की कोशिश की थी। तो याद रखोगे, सिकंदर लोदी वो है जिसने आगरा नाम का शहर बनाया था। आगरा नाम का शहर बनाया था सिकंदर लोदी ने। और कुतुबुद्दीन ऐबक दुनिया का पहला सुल्तान है। आपको पता होगा कल विशाल सर एक नए टीचर आपको दिखाई देंगे ऑनलाइन में sukhoi academy पे, उनका नाम है विशाल सर। और कल वो आपको दिल्ली सल्तनत के ऊपर एक ही वीडियो में पूरा दिल्ली सल्तनत शाम को आठ बजे आपके सामने लेकर के आएंगे। ठीक है, इन्होंने अपने चाचा जलालुद्दीन को मार दिया और अपना राज्य स्थापित कर दिया। ओके, लेकिन बहुत काम की चीजें इन्होंने की, सेना को इन्होंने स्ट्रॉन्ग किया और इसके अलावा इन्होंने पहली बार मार्केट में हर चीज का प्राइस फिक्स किया। एमआरपी लाने वाला यही आदमी था। हुमायूं के बारे में सब जानते हैं, अकबर का भाई पिता था हुमायूं, बाबर का लौंडा था, सब जानते हैं इसके बारे में। आगे बात करते हैं who was the governor general of India. देखिए ये गवर्नर जनरल से पांच छह सवाल बनते हैं और ये बहुत आता है। अब गवर्नर जनरल, चलो ये सो हमें पूछा है गवर्नर जनरल, लेकिन कब पूछा है? जब सिपाही विद्रोह हुआ। सिपाही विद्रोह हुआ था 1857, ठीक है। सिपाहियों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया। जो सिपाही थे, जो आपकी आर्मी में काम कर रहे थे, भारत की आर्मी में, उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया। इस विद्रोह को 1857 का क्या बोलते हैं? रिवॉल्ट बोलते हैं, जिसे भाई भारत में फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी बोला जाता है। सर ऐप में भी सेंड कर देना, बिल्कुल मैं कोशिश करूंगा ऐप में भी सेंड कर दूं, वैसे ऐप में मैं सारी चीजें कराता ही हूं। तो ग्रेट म्यूटिनी मींस 1857 के समय पे कैनिंग क्या था? भारत का गवर्नर जनरल था। कौन था भारत का गवर्नर जनरल? लॉर्ड कैनिंग था। अब क्या होता है 1857 के बाद? गवर्नर जनरल का पद खत्म हो गया। क्यों हो गया? क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी का राज्य खत्म कर दिया गया। भारत में पहले अंग्रेज राज्य नहीं करते थे, ईस्ट इंडिया कंपनी राज्य करती थी, लेकिन अठारह सौ सत्तावन के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी खत्म और राज्य किसका हो गया? ब्रिटेन का हो गया। तो ब्रिटेन का जो राज्य है वो अठारह सौ अट्ठावन से 1858 से शुरू हुआ। तो गवर्नर जनरल आउट और वायसराय का पोस्ट इन होगा।
ठीक है, ओके, तो ये चीज बिल्कुल अच्छे से याद रखोगे। क्लास जो है वो ज्यादा नहीं, क्लास जो है वो केवल और केवल एक घंटे की रखूंगा मैं, एक घंटे की क्लास होगी और हर, हर वीक एक घंटे की मैं आपके लिए ऐसी क्लास जरूर, एक या दो घंटे की। क्या हम मिलिट्री के लिए एलन ज्वाइन कर सकते हैं? बेटा मिलिट्री के लिए एलन तो नहीं है, एलन जो करता है वो आपके, अ, या तो आईआईटी की कोचिंग कराता है या फिर आपके नीट की कोचिंग कराता है। मिलिट्री स्कूल के लिए तो मुझे नहीं लग रहा वो कोचिंग कराता हो। ओके, सुखोई में एक अप्रैल को आ रहे हो, चलो बहुत स्वागत है आपका। आरआईएमसी जून के लिए तो बेटा आपको कम से कम छह सात घंटे पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि आरआईएमसी जून तो अब आ गया है। ठीक है, आरआईएमसी के लिए आप दो महीने में तो प्रिपरेशन नहीं कर पाओगे, तो थोड़ा सा थोड़ा सा आपको दम लगाना पड़ेगा। आगे बात करेंगे हम, अगला है गरबा जो डांस है वो किस स्टेट का फोक डांस है? ठीक है, गरबा जो फोक डांस है, अब आपको पता नवरात्रि चल रहे हैं, नवरात्रि में भाई डांडिया आपने सुना होगा, बड़ा फेमस फोक डांस होता है, लेकिन जब भी डांडिया का नाम आता है तभी गरबा का नाम आता है। ठीक है, तो गरबा जो है वो गुजरात का फोक डांस है। गरबा जो है वो किसका है? गुजरात का फोक डांस है। अभी मैंने फोक डांस से दो दिन पहले, तीन दिन पहले ही कराए थे, तो ऐसे ही भैया काम काम की चीजें ही मैं कराऊंगा, फालतू का मेरा भी मन नहीं है फालतू की चीजें कराने का। चलो आप भी सुखोई में आ रहे हो, चलो बहुत बढ़िया, जो भी सुखोई में आ रहे हैं बहुत बढ़िया है, आओ जल्दी, स्वागत है आप सभी का। और which planet is referred to both as morning star and evening star? ये नहीं क्या है, ये क्या है, ये क्या है, हमारे समझ से नहीं। हमें दो चीजें दिख रही हैं, एक तो हमें प्लेनेट दिख रहा है, एक हमें मॉर्निंग इवनिंग स्टार। बेटा क्वेश्चन में ना देखो क्या पूछा है, हमको दो चीजें दिख रही हैं जो काम की हैं। प्लेनेट है जो मॉर्निंग और इवनिंग स्टार होता है, मीन सुबह भी दिखता है शाम को भी दिखता है। हमें किसके रूप में? एक तारे के रूप में, क्योंकि ऊपर जो है वो सब तारा दिखेंगे, हमें स्टार दिखेंगे। तो वीनस जो है, वीनस सबसे काम का है भाई, हॉटेस्ट प्लेनेट है, ठीक है, ब्राइटेस्ट प्लेनेट है। अब हॉटेस्ट हो गया, ब्राइटेस्ट हो गया, ठीक है जी। इसके बाद अर्थ का ट्विन भी है, अर्थ का क्या है? ट्विन भी है भाई, अर्थ की तरह का दिखता है। और इसके अलावा सबसे गर्म तो है ही, सबसे धीरे धीरे घूमता है, उल्टा घूमता है, तो वीनस बड़े काम का है। जुपिटर जो है वो सबसे बड़ा है और मरकरी जो है वो सबसे छोटा है, ठीक है। और सैटर्न जो है सेकंड लार्जेस्ट है, इसको इसकी रिंग्स के कारण जाना जाता है और ये सबसे हल्का है। तो भैया बताओ जी, इतनी सारी चीजें आपको करनी है। ओके बेटा, आप दो महीने से तैयारी, दो महीना बहुत कम हो जाता है, थोड़ा सा तो दम लगा के आपको करना पड़ेगा। एक घंटा नहीं हुआ बेटा, 47 मिनट्स हुए। एक घंटे का मतलब एक घंटे की क्लास, एक घंटे का ये मतलब नहीं कि आठ से नौ, एक घंटे का मतलब है एक घंटे की क्लास।
उसके बाद अठारह सौ सत्तावन में जब, अभी मैंने अठारह सौ सत्तावन की बात की थी, फिर से तो अठारह सौ सत्तावन की बात कर रहा हूं। अठारह सौ सत्तावन में पहला जो क्या था, ये बहुत काम का सवाल है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में पहली गोली चली थी किसी भी विद्रोही की बंदूक से, किसी भी विद्रोही की बंदूक से पहली गोली जो चली थी वो कहां से चली थी? अब आप सबने सुना होगा कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह शुरू हुआ था मेरठ से, दस मई को शुरू हुआ, मेरठ से शुरू हुआ। लेकिन यहां पे छोटा सा ट्विस्ट है, अगर क्वेश्चन को पूरा पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि पहली गोली असलियत में बैरकपुर में चलाई गई थी और उस शख्सियत का नाम क्या था? मंगल पांडे था। उस शख्सियत का नाम क्या था? मंगल पांडे था। तो मंगल पांडे वो पहला आदमी जिसने एक गोली चलाई थी अंग्रेजों की तरफ, जिसके बाद ये पूरा विद्रोह शुरू हुआ। लेकिन शुरुआत जो होती है वो मेरठ से होती है, दस मई। आपको पता होगा मंगल पांडे को फांसी दे दी गई और वहां पे मामले को शांत करा दिया गया। लेकिन असलियत में जो शुरुआत होती है वो यहां से होती है। असलियत में जो शुरुआत होती है वो होती है आपके यहां से। आरएमएस के लिए कितने नंबर जरूर? बेटा ऐसा कुछ नहीं होता, धौलपुर के लिए कितने जरूरी हैं। क्लास सिक्स्थ के लिए भैया अब जो अटेम्प्ट बनेगा वो दो हज़ार बारह है, एक अप्रैल से पहले वालों का नहीं बनना, एक अप्रैल दो हज़ार बारह से पहले वालों का नहीं बनना है। तो मैं आपको फिर से बता देता हूं, अभी जो आरएमएस के लिए अटेम्प्ट जो आ रहा है, आरएमएस सैनिक के लिए वो बच्चे पेपर दे सकते हैं जिनका, सिक्स्थ क्लास के लिए कह रहा हूं, जिनका डेट ऑफ बर्थ एक अप्रैल दो हज़ार बारह से इकतीस मार्च दो हज़ार चौदह है। ठीक है, एक अप्रैल दो हज़ार बारह से पहले वाले नहीं देंगे, इकतीस मार्च दो हज़ार चौदह के बाद वाले नहीं देंगे। ठीक है, ओके, ध्यान रखना। नाइन्थ के लिए आप क्या कीजिए, नाइन्थ के लिए इसमें तीन साल घटा लीजिए, तो नाइन्थ के लिए इसमें तीन साल घटा लीजिए। जून में आरएमएस का पेपर नहीं है भैया, आरआईएमसी का पेपर है। गांधी जी को मारा था नाथूराम गोडसे ने। ठीक है बेटा, कॉन्फिडेंस से काम नहीं चलता, केवल कॉन्फिडेंस से चीजें होती ना तो फिर क्या था, कॉन्फिडेंस से काम नहीं चलता, काम जो चलता है वो मेहनत से चलता है। मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि पेपर में आखिर में मेहनत काम आएगी। बेटा गए तो हम किसी भी प्लेनेट पे नहीं हैं, ठीक है, इंसान किसी भी प्लेनेट पे नहीं गया आज तक।
समझ गए? इंसान जो है वो मून के अलावा कहीं नहीं गया, बाकी जो चीजें उसने रोबोट वगैरह जरूर भेजे हैं। आगे बात करेंगे आर्य समाज के फाउंडर। अब मैंने आपको बताया था नाइन्थ के लिए क्या-क्या जरूरी है। कोई भी हिस्ट्री का क्वेश्चन आ जाए, कोई भी पॉलिटी का क्वेश्चन आ जाए, कोई भी ज्योग्राफी का क्वेश्चन आ जाए और कोई भी साइंस का क्वेश्चन आ जाए, अगर इन चार चीजों के कहीं क्वेश्चन आ रहे हैं मेरे पढ़ाए हुए में से, तो वो सवाल आपके नाइन्थ क्लास के लिए जरूरी हो जाते हैं। अगर हिस्ट्री आ रही है, अगर पॉलिटी आ रही है, अगर ज्योग्राफी आ रही है, ठीक है, तो ये आपका जरूर जरूर हो जाना है याद। तो सर क्या ये अफवाह है? कौन सी अफवाह है भैया? नहीं, अफवाह नहीं है, हल्का है यार, सबसे हल्का है। हम कैसे हल्के भारी को करते हैं? हल्के भारी को करते हैं हम वहां के सरफेस से। भाई हमारा धरती का सरफेस है, हमें कैसा पता चलेगा हल्का है भारी है? उसका पता चलेगा कि भाई धरती पे जो मिट्टी है, धरती का जो सरफेस है, उसको हम देखेंगे कि इसमें कितना सामान भरा हुआ है। हमारी धरती जो है वो जनरली सॉलिड पार्टिकल्स की बनी हुई है, इसलिए यहाँ ज्यादा भारी होगा ये। लेकिन वो गैस से बने हुए हैं। वो किससे बने हुए हैं? गैस से। तो आर्य समाज के जो फाउंडर हैं वो कौन है? दयानंद सरस्वती। कौन है आर्य समाज के फाउंडर? दयानंद सरस्वती। नाइन्थ क्लास के लिए काफी जरूरी है। अब एक और शख्सियत जो यहाँ पे दिखाई दे रही है, कई शख्सियत दिखाई दे रही है। शुरुआत स्वामी विवेकानंद से करते हैं, जिन्होंने रामकृष्ण मिशन फाउंड किया था। ठीक है, क्या किया था? रामकृष्ण मिशन फाउंड किया था। राजा राममोहन राय ने ब्रह्मो समाज फाउंड किया था। ब्रह्मो समाज राजा राममोहन राय, और दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज फाउंड किया था। ठीक है, तो ये चीज आपको जरूर याद रखनी होगी। अगला सवाल आ रहा है, name the place where Buddha was born. चलो ये दोबारा सवाल आ गया, ठीक है, बुद्धा से रिलेटेड। कौन सी जगह थी जहां पे गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था? तो गौतम बुद्ध का जन्म कहां पे? चार जगह आपको दे रखी है। गौतम बुद्ध का जो जन्म है वो लुम्बिनी में हुआ था, लुम्बिनी नेपाल में है, और ये लुम्बिनी का फॉरेस्ट था जहां पे उनका जन्म हुआ, और ये जन्म होता है 563 बीसी में। जन्म कब होता है? 563 बीसी में इनका जन्म होता है। तो ये चीज आपको याद रखेंगे बिल्कुल। सती सिस्टम खत्म करवाया था किसने? राजा राममोहन रॉय ने। किसको बोल करके? विलियम बेंटिक को बोल करके, क्योंकि उस टाइम पे पावर तो विलियम बेंटिक के हाथ में थी। उसके बाद first women governor of an Indian state. भैया देखो, महिला है जो गवर्नर बनी किसी भी भारतीय स्टेट की। इसमें से आपको एक चुनना है वो महिला जो भारत की पहली गवर्नर रही किसी भी स्टेट की। चलिए शुरुआत हम सबसे नीचे वाले से करते हैं। ये क्या है? फर्स्ट विमेन चीफ मिनिस्टर है, पहली महिला चीफ मिनिस्टर।
ठीक है, फर्स्ट वुमेन चीफ मिनिस्टर जो हैं वो कौन है आपकी? सुचेता कृपलानी। सुचेता कृपलानी पहली महिला सीएम है। और Sarojini Naidu nightingale of India क्या है भैया? नाइटेंजल ऑफ इंडिया, भारत कोकिला, ये क्या है? भारत की पहली महिला गवर्नर हैं। ये क्या है? भारत की पहली, और दोनों ही यूपी की रही, गवर्नर भी यूपी का रहा। सर जून में आरएमएस का एग्जाम नहीं है यार, मैंने भी दस बार बता दिया। आरएमएस का एग्जाम दिसंबर में होता है। आपने दस बार पूछा, मैंने दस बार बता दिया आपको। आज मैं कमेंट पढ़ रहा हूं क्योंकि मैं भाई कमेंट मेरे नजदीक हैं। आरआईएमसी का फॉर्म जनरली जनरली दस से पंद्रह दिन में आ जाता है। आरआईएमसी का फॉर्म है जो दस से पंद्रह दिन। अब मेरे को एक बात समझ नहीं आती कि आप जब मेरे द्वारा बोली गई बातों को सुनते ही नहीं हैं तो जो मैं पढ़ाने के लिए बोलता हूं क्या आप वो सुनते हो? क्या आप उसे सुनते हो? मुझे नहीं लगता, क्योंकि जो भी बात मैं बोलता हूं आप उस बात को क्या करते हो? आप उस बात को दो दो बार, तीन तीन बार मेरे से रिपीट कराते हो और फिर भी उसको सर मैंने दस बार बोल दिया, मैंने बीस बार बोला, आप मेरा जवाब नहीं दे रहे। सर आप कौन हो? भैया मैं इंसान हूं और मेरा नाम धर्मेंद्र है। ठीक है, ओके चलो, और मैं आपको अभी जीके पढ़ा रहा हूं। चलिए भाई आ रहा ये sukhoi academy गुजरात में नहीं है भैया। अब आपको क्या लग रहा है sukhoi academy भाई सब जगह मिल जाएगी आपको? ऑनलाइन में हम सब जगह हैं, आपसे आपके सामने हैं। चलिए, मुगल डायनेस्टी जो है भारत में कब फाउंड हुई थी? फाउंड का मतलब कब शुरुआत हुई है, कब इसे पहली बार मुगल जो नाम था भारत में असलियत में आया, वो किस साल में आया? भाई सबसे पहले जो शख्सियत थी वो थे बाबर। बाबर जो थे मुगल डायनेस्टी को फाउंड करने वाले रहे भारत में। अब कुछ तारीखें आपको दिखाई दे रही हैं, इनमें से बताना है भारत में मुगल डायनेस्टी की शुरुआत कब होती है। शुरुआत होती है 1526 में। शुरुआत होती है फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत से। किससे शुरुआत होती है? फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत से। पानीपत की पहली लड़ाई वो होती है इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में। ठीक है, इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में। अब दिल्ली सल्तनत खत्म हो गई और शुरुआत हो जाती है भारत में किसकी? शुरुआत हो जाती है भारत में मुगल डायनेस्टी की। तो इतना याद रखोगे बस खत्म।
ओके, मैं बेटा डिसअपॉइंट नहीं हो रहा हूं, मैं आपको बस, मुझे आपकी फिक्र ज्यादा होती है, मुझे जो है आपकी फिक्र ज्यादा होती है कि भाई मैं इतना बोलता हूं, आपके लिए इतना कुछ ला के लाता हूं, क्या आप वो कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। बेटा आरएमएस में धौलपुर में कोई नंबर नहीं चाहिए होते, पहले आप आरएमएस का एग्जाम क्लियर करो, आरएमएस के एग्जाम के लिए कम से कम 130 नंबर का टारगेट रखो, फिर धौलपुर का सोचना, फिर बाकी चीजों का सोचना, पहले टारगेट रखो 130 प्लस का। In which state is Chilka? In which state is Chilka the largest brackish water inland lake? ठीक है, भारत का सबसे बड़ा, अब ये ब्रैकिश वाटर एक लेगून लेक होता है। ब्रैकिश वाटर का मतलब एक लेगून लेक है। लेगून कैसा होता है? सपोज करिए कि भैया ये जमीन है और ये जमीन है, ये सब क्या है? पूरी जमीन है। ये क्या है? सी है। तो यहां से सी से पानी चला जाता है जमीन में अंदर, और ये पानी कभी वापस लौट के नहीं आता। तो ये एक लेक बना देता है जिसको क्या बोलते हैं? लेगून लेक बोलते हैं। और ये खारे पानी का लेक होता है, और सबसे बड़े खारे पानी का जो लेक है वो है भारत का चिल्का लेक, और जो उड़ीसा में है, आरएमएस में आया था ये क्वेश्चन, आरएमएस 2022 में ये क्वेश्चन आया था। और बेटा जो ये दो चार बच्चे फालतू की बातें करते हैं, फालतू की चीजें करते हैं, तो ये चीजें ना छोड़ दो बेटा। आप अपने आप को धोखा दे रहे हो, आप अपने घर वालों को धोखा दे रहे हो। दो चार ही बच्चे हैं जो पूरे माहौल को खराब करते हैं। मैं आपसे कभी नहीं कहता, क्योंकि मुझे लगता है कि भैया आपका चीजें आप खुद समझदार हो इतने तो। चलिए आगे बातें करते हैं हम। तो याद रखना बेटा, सबसे बड़ा भारत का ही नहीं एशिया का सबसे बड़ा कैसा लेक? लेगून लेक या ब्रैकिश वाटर लेक, जो समुद्र से पानी लेकर के आ रहा है, वो आपका चिल्का लेक है। वो क्या है? चिल्का लेक है। ओके, आगे the seven sacred rivers of India, सात नदियां थी भारत में जो पहले जब भारत और पाकिस्तान एक हुआ करते थे तो सात नदियां थी। ये सात नदियां जो हैं ये कौन सी हैं? देखो पांच नदियां की तो आपको पता है, पांच नदियां वो हैं जो पंजाब से फ्लो करती हैं। पांच कौन सी रिवर्स हैं जो पंजाब से फ्लो करती हैं, लैंड ऑफ फाइव रिवर्स। लेकिन भारत का जो वो पूरा इलाका था, भारत और पाकिस्तान का जो इलाका, उसे क्या बोला जाता था? सप्त सिंधु। क्या बोलते थे उसे? सप्त सिंधु बोलते थे। ठीक है, पुराने समय में उन सात नदियों को जो भारत में भाई आने के लिए रास्ता होता था, जिनमें पांच तो पंजाब के अंदर हैं, इसके अलावा भाई आपका कौन कौन सी हैं, इसके अलावा आपका इंडस है जो पंजाब में नहीं है, ठीक है, इसके अलावा एक सरस्वती नदी थी। तो इन सात नदियों को क्या बोलते थे? सप्त सिंधु बोला जाता था।
उसके बाद आगे बढ़ेंगे, which is the longest national highway in India? Bharat का सबसे लंबा नेशनल हाईवे कौन सा है? भारत का सबसे लंबा जो नेशनल हाईवे है वो है एन एच फोर्टी फोर। भारत का सबसे लंबा नेशनल हाईवे कौन सा है? नेशनल हाईवे नंबर 44, जो श्रीनगर से जाता है और ये कन्याकुमारी तक जाता है। अब आपको एक और चीज पता होगी कि अभी भारत का सबसे लंबा एक्सप्रेस वे भी खोल दिया गया। भारत का सबसे लंबा जो एक्सप्रेस वे है वो दिल्ली बॉम्बे एक्सप्रेस वे है, ठीक है। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे जो बन रहा है ये भारत का सबसे लंबा एक्सप्रेस वे होगा। तो ये तो सवाल थे जो हमने आज किए, और मेरे हिसाब से अब आज के लिए इतना ही। मैंने आपको बोला था जैसे ही एक घंटा होगा मैं ख़त्म कर दूंगा आपकी क्लास को। और प्रणय ऑफिशियल जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, एक घंटा हो गया। सर फ्रांसिस ड्रैक कौन है? भाई मैं बिल्कुल सच में नहीं जानता कौन है फ्रांसिस ड्रैक, दुनिया के मैं हर इंसान को नहीं जान पाऊंगा। ओके, बीजापुर अगली बार आप डालोगे। देखो अगली बार ना आप एक पढ़ाई करो और पढ़ाई में आप हिसाब से चीज़ें करो। भाई मैं पढ़ रहा हूँ तो मैं कम से कम टारगेट लेके चल रहा हूँ, टारगेट लेके चलो। आप दिमाग में ना एक चीज़ मत भरो बेटा। आप क्या करते हो दिमाग में ना एक चीज़ कर देते हो, अरे इस बार ना 220 पे ना वहां पे हो गया बीजापुर में, मैं अगली बार बीजापुर भरूंगा। क्यों? क्योंकि मेरी औकात तो 220 की है। अगर ऐसे आप करोगे ना तो सबसे बड़ी गड़बड़ हो जाएगी। अरे एक टारगेट रखो भैया, दो सौ पचहत्तर मारने हैं, 275 प्लस मारने हैं, दुनिया के किसी स्कूल में मैं नहीं रोकूंगा, खत्म। अगर आप दिमाग में ये करके ले जाओगे ना कि 275 ही मेरा टारगेट है, 130 प्लस मेरा आरएमएस का टारगेट है, तो अचीव कर पाओगे। लेकिन अगर आप दिमाग में ये रखोगे ना 222 पे हो गया था फलानी जगह, मैं तो वहीं जाऊंगा, इस बार क्या हुआ है उस जगह हुआ ही नहीं। बेटा 250 क्वेश्चन का तो मैंने नहीं बताया, क्वेश्चन तो मुश्किल से 40-50 हुए होंगे, 250 का तो मैंने बोला ही नहीं क्योंकि 250 की क्लास ही नहीं थी, आज संडे नहीं है, आज मैराथन क्लास नहीं है। ये तो बस मैंने आपकी वजह से ले ली कि भाई चलो बच्चे हैं, बच्चों का नुकसान नहीं होना चाहिए। 12 घंटे की मैराथन भैया बहुत कठिन हो जाती है लेनी। बेटा एक्सप्रेस वे ऐसी जगह, ऐसी सड़क जिसपे बिना रोक टोक के चीजें चलें, ठीक है, बिना रोक टोक के, भाई कोई सिग्नल्स नहीं होते उस पे, आपके कोई उस पे क्या नहीं होते, आ, रेड लाइट नहीं होती, कुछ नहीं, धुआंधार चीजें चलेंगी, कोई रोकना टोकना नहीं है, सीधे सीधे, तो वो एक्सप्रेस वे होता है। बेटा एक घंटे और नहीं आ, ले सकते, एक घंटा ही बहुत है। और आपको पता है भाई आज तो लेना ही नहीं था, आज से मैं ले ही रहा हूँ।
चलो तो फिर बात करेंगे हम अब आपसे, मुझे भी भूख लग रही है, शायद शायद ट्यूसडे को बात करेंगे। बेटा 250 का टारगेट आपने इस बार रखा, लेकिन आगे ज्यादा टारगेट रखो, ऐसे काम नहीं चल पाएगा। और ये जो फालतू के दो चार बैठे हैं ना, इंस्टा आईडी दे दो, फलाना दे दो, भैया पढ़ लो पढ़ लो, सच बता रहा हूं रोगे। हर बार कहता हूं, पिछली बार भी बोला था, और वो बच्चे रो रहे हैं जिन्होंने नहीं किया, और जिन्होंने कर लिया, जिन्होंने आज भाई मेडिकल देने गए हैं, तो उनके चेहरे पे अलग खुशी है। मैराथन जो है वो अगले संडे ही हो पाएगी। सर सैनिक स्कूल से एनडीए में जाते हैं, सीडीएस में नहीं। बिल्कुल भैया एनडीए में ही जाते हैं, मैं कब कह रहा हूं सीडीएस में जाते हैं। सीडीएस होता है ग्रेजुएशन के बाद। चलो तो कल बात करेंगे, और बहुत बहुत आप सभी का धन्यवाद। मेरी बातें बिल्कुल दिमाग में रख लो, तभी काम हो पाएगा। आज मैंने आपके कमेंट पढ़े, शायद उसमें ज़्यादा टाइम लग गया, एक घंटे का ही क्लास बोला था, एक घंटे का हो गया। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, फिर मिलेंगे कल, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, नमस्कार और सत श्री अकाल सभी को। चलो फिर मिलते हैं। rimc के फॉर्म चल रहे हैं बेटा। भैया घोड़ा खाल का तो बहुत हाई फाई काम है, 350 रखा था आपने और 370 गया कम से कम।